अरे ये वो चोला है कि जिस पे रंग चढ़े ना दूजा, हमने तो बचपन से की थी इस चोले की पूजा। कल तक जो चिंगारी थी वो आज बनी है सोला, मेरा रंग दे ओ मेरा रंग दे बसंती चोला, मेरा रंग दे बसंती चोला। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel math masti पर। दोस्तों मैं हूं विपिन यादव, और वो छात्र जो चाहते अपनी देश की सेवा करना, और ये वाली टी शर्ट तो भाई हमको एक विद्यार्थी गिफ्ट में दिया है, और आप सबसे मैं यही कहूंगा कि इस बार जितने भी छात्र हमारे पढ़ रहे हैं और जो जो सफल होंगे, गिफ्ट में सबसे एक एक टी शर्ट इसी तरीके से लूंगा। और ये मैं अपने फौजी भाइयों के सम्मान के लिए पहन रखा हूं, और SSC GD बैच जब तक पढ़ाऊंगा इसी टी शर्ट में पढ़ाऊंगा। तो आगे एक बात सबसे पहले जो कि मेरे क्षेत्र से संबंधित है, गणित से, तो गणित में अच्छा अंक कैसे प्राप्त करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताना चाहेंगे। क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि फिजिकल तो उनकी बहुत तगड़ी होती है, लेकिन पढ़ाई में बेचारे जीरो बट्टा सन्नाटा होते हैं, पढ़ाई में उनको समझ में नहीं आता, और खासकर गणित थोड़ी पेचीदा चीज है, लेकिन ये बड़ा सिस्टम से पढ़ने का चीज है, क्योंकि गणित ना एक मोतियों की माला है, समझ लीजिए, उसमें से एक दो मोती निकल जाए तब पूरे माला ढीला हो जाता है जी। तो उसी तरीके से गणित को पढ़ना होगा। गणित में पहली बात जानिए कि सिलेबस क्या है आपका। सिलेबस जब तक नहीं जानिएगा तो आप मेहनत कहां करिएगा, फालतू के मेहनत करिएगा। तो सबसे पहले आपका जो सिलेबस है, आप देख रहे हैं मैं सारे चीजें पढ़ा रहा हूं यूट्यूब पर, रात के 8 बजे लाइव आकर, बिल्कुल फ्री में चलती है 8 बजे, और सुबह सोमवार से तो सुबह में 8 बजे हम रीजनिंग का भी क्लास लेने वाले हैं, ये मैथ का फिर रीजनिंग का देख लीजिए। तो नंबर सिस्टम पढ़ना है, नंबर सिस्टम में आपको पढ़ने की क्या जरूरत है, तो सबसे पहले टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी पढ़ना होगा, टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी पढ़ लेना होगा। उसके बाद आप इसमें संख्या पर आधारित कुछ प्रश्न आपको, जैसे 2-3 संख्या के बीच का जो संबंध रहता है, या तो प्रतिशत में होगा, कह देगा इस संख्या का इतना गुना, इस संख्या का इतना गुना, या अभाज्य संख्या पर संबंधित सवाल, तो ये सारे आपको नंबर सिस्टम में आपको पढ़ना है। उसके बाद जान लीजिए होल नंबर के बारे में आपको जान लेने की जरूरत है। हमने इसकी वीडियो पहले भी बना रखी है, लेकिन अगर आपने नहीं देखा है तो अभी मैं इस पर पढ़ाने वाला भी हूं। उसके बाद डेसिमल एंड फ्रैक्शन, इसके बीच जो रिलेशन दिया जाता है नंबरों के बीच, तो डेसिमल फ्रैक्शन पढ़ने की चीज है। नंबर सिस्टम ऐसे बहुत बड़ा चैप्टर है, लेकिन बहुत ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। डेसिमल फ्रैक्शन पढ़ लीजिए, होल नंबर पढ़ लीजिए। और नंबर सिस्टम में हमने आपको बताया कि टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी के बारे में जितने भी विभाज्यता के नियम कल ही हमने पढ़ाया था, SSC GD के एग्जाम में उसी से क्वेश्चन आते हैं, 2024 में भी आए, वो मैंने कल करवाया था रात में 8 बजे, आपने देखा होगा।
और उसके बाद अर्थमेटिकल ऑपरेशंस, परसेंटेज, परसेंटेज आज हमारी रात में 8 बजे चलेगी यूट्यूब पर, maths masti यूट्यूब चैनल पर, maths masti, हाँ maths masti पर कहां चलेगी जी, maths masti चैनल पर चलेगी, इसी चैनल पर आपका आज रात में 8 बजे परसेंटेज। इसमें सारे वो प्रश्न हम करवाएंगे जो 2023 में, 2019 में, 2021 में और 2024 में प्रतिशत से जो भी सवाल पूछे गए हैं, ये सब आप यहां पर देखेंगे। मैं एक बात के लिए और चैलेंज करूंगा आपको कि चाहे आप गणित में कितना भी कमजोर क्यों ना हो, आज की क्लास अगर आप रात में 8 बजे करेंगे तो यकीन मानिए आप कभी नहीं कहेंगे कि सर ये बात अगर हम पहले जाने होते तो हमको दिक्कत रहता। कभी नहीं हो सकता, कभी दिक्कत नहीं होगा। ये पूरा चैप्टर ही एक क्लास में खत्म कर देंगे। रेशियो एंड प्रोपोर्शन पढ़ाए हैं यूट्यूब पर, एवरेज पढ़ा दिए, इंटरेस्ट में एसआई और सीआई, एसआई और सीआई यानी साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, ये दोनों टॉपिक मैंने पढ़ा दिया है, इसको पढ़ने की जरूरत है, एक सवाल नहीं छूटेगा इसको अगर आप पढ़ लिए हैं तो। उसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस, परसेंटेज के बाद प्रॉफिट एंड लॉस चलेगा, डिस्काउंट चलेगा, मेंसुरेशन, थोड़ा सा टाइम मेंसुरेशन में देना पड़ेगा, अच्छा खासा टाइम, क्योंकि पूरे इसमें हम टू डी थ्री डी दोनों पढ़ाएंगे, बात आए समझ में। उसके बाद टाइम एंड डिस्टेंस, इसमें आप ट्रेन से संबंधित सवाल भी करके जाएंगे। उसके बाद टाइम डिस्टेंस है, स्पीड भी इसी में इंक्लूड करिए, और ट्रेन से संबंधित भी सवाल, हल्के फुल्के नाव धारा वाला सवाल भी पढ़ के ही जाना चाहिए, क्योंकि देखिए कभी-कभी एग्जामिनर के माइंड में सेट हो जाता है कि बहुत ही सब रट के आया है, टाइम डिस्टेंस, दूरी, चाल, समय कैले है, तो थोड़ा नाव धारा पर सवाल पूछ लेते हैं। तो बोट एंड स्ट्रीम के सवाल वो भी हम आपको करवा देंगे। एक एक क्लास की जरूरत है, हमारे पास टाइम भी बहुत है। अच्छा, उसके बाद रेशियो एंड प्रोपोर्शन तो यहां हो ही गया है, उसके बाद इसको तो लिखने की कोई जरूरत नहीं है। रेशियो एंड टाइम इसीलिए लिखा गया है कि मतलब वो जो टाइम का जो रेशियो वाला सवाल होता है उसको, लेकिन ये सब चीज आप टाइम एंड डिस्टेंस में ही पढ़ा देंगे हम आपको। और time and work, time and work है, टाइम एंड वर्क के साथ साथ आपको नल टंकी भी पढ़ के जाना होगा। इतनी चीजें कैसे आप तैयार कर पाएंगे? तो सबसे पहले एक बात जान लीजिए, कोई भी चैप्टर पढ़िए तो उसकी बेसिक चीजें, छोटी छोटी चीज आपको सीखने की बहुत ज्यादा जरूरत होता है। गणित में हर छोटा छोटा चीज जुड़कर ही बड़ा बड़ा सवाल बनाता है। आप देखते हैं सुंदर से सुंदर, बड़ा से बड़ा मकान, बिल्डिंग बनाने के लिए छोटे छोटे ईंट की जरूरत है, उनके बालू के कण, सीमेंट गिट्टी जिसे कहते हैं, उसकी जरूरत पड़ती है, तब एक सुंदर सा भवन बनता है। गणित के किसी भी चैप्टर को पढ़ने के लिए आपको इसी तरीके से पढ़ना पड़ेगा। जैसा कि आप रात के 8 बजे आएंगे तो आपको पता चल जाएगा मैं कहां से उठाता हूं, बेसिक कहां से लेके जाता हूं, और उसी क्लास में पूरा हाई लेवल तक जितने भी टाइप के सवाल SSC GD ने पूछे अब तक, या एमटीएस के लेवल की अगर तैयारी करनी, ये सारी चीजें हो जाती है। एमटीएस वाले छात्र जरूर देखें आप इस क्लास को रात में 8 बजे, है ना।
रेलवे के लिए हम अलग करेंगे। इसके बाद भी हमने स्पेशल Gift आपके लिए आज लाया है। वो स्पेशल क्या है, अगर चाहे आप कितना भी कमजोर हो, स्पेशल मैंने बेसिक वीडियो बनाकर एक ऐसा कोर्स डिजाइन कर दिया है SSC GD वाले छात्रों के लिए कि वह बंदा सिर्फ जीरो से नौ तक की डिजिट समझता है तो पूरी गणित को फाड़ के रख देगा। आज maths masti एप्लीकेशन पर इसका ऑफर दिया गया है और इस कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं। और पूरा स्पेशल मैथ का जो कोर्स है, स्पेशल मैथ का कोर्स चार सौ निन्यानवे का, लेकिन मैं आपको बता दूं ये चार सौ निन्यानवे नहीं चुकाना है आपको। आज सिर्फ एक सौ निन्यानवे रुपया में, सिर्फ एक सौ निन्यानवे रुपया में पूरे ये अर्थमेटिक और मेंसुरेशन, ये पूरे टॉपिक आपको वीडियो रिकॉर्डेड बैच मिलेगा, वीओडी बैच, फालतू की टाइम बर्बाद नहीं होगी। पीपीटी पीडीएफ सारी चीज सॉल्यूशन के साथ सब कुछ वहां पर अवेलेबल है। टेस्ट की भी व्यवस्था होगी, फ्री टेस्ट वाले फ्री टेस्ट लगा सकते हैं और सिर्फ और सिर्फ एक सौ निन्यानवे रुपया में आप अपने मैथ को कंप्लीट कर सकते हैं। दोस्त एक बात जान लीजिए, मौका आपको बार बार नहीं मिलेगा जीवन में कुछ करने का। अगर आपको लगेगा कि एक सौ निन्यानवे रुपया बहुत मुश्किल चीज है तो फिर कोई बात ही नहीं है। आपको मैं यूट्यूब पर भी फ्री पढ़ाता हूं, पढ़ने वाले बच्चे यूट्यूब पर भी पढ़ते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैंने स्पेशली इस कोर्स को इसलिए डिजाइन किया है कि भाई वैसे भी बच्चे जो और बेसिक से एकदम छोटी छोटी बात भी नहीं समझ पाते होंगे, मैंने यहां तक कि बोडमास के रूल सारे चीज पढ़ा के तब वो वीडियो के नौ वीडियो जो कि सिर्फ बेसिक क्लास अलग से अपलोड है, उसके साथ सारे चैप्टर को आप चैप्टर में थ्योरी वाइज सारे क्वेश्चन हमने सॉल्यूशन कराया है। अगर इसको आप देख लेते हैं तो क्वेश्चन अच्छे लेवल के भी पूछे जाएंगे तो भी आप बना के आएंगे। अब तक जो SSC GD में मैथ के सवाल पूछे गए हैं सारे नॉर्मल सवाल है, लेकिन अगर सवाल का स्तर इस बार ऊंचा कर देगा तो भी कोई दिक्कत नहीं, हमारे छात्रों को दिक्कत नहीं होने वाला। इस तरीके से हमने पूरे क्वेश्चन का अरेंजमेंट ऐसे किया है और सीक्वेंस वाइज, टॉपिक वाइज और हर टॉपिक का टाइप वाइज मैंने पढ़ाया है। मजा आ जाएगा इसको कोर्स को ज्वाइन करके आप पढ़ के देख सकते हैं। बाकी हमारा जो हेल्पलाइन नंबर है आपका, एक नंबर ये उनासी सत्तर पैंतीस सत्ताईस उनचालीस और एक नंबर है बासठ निन्यानवे चौंतीस जीरो सात सौ पचास। व्हाट्सएप पर कॉल कर सकते हैं कोई समस्या हो तब। अब ये कहां पर आपको मिलेगा इस बात को जान लीजिए। सबसे पहले जाइए प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर आप जानते हैं ना, जहां से व्हाट्सएप फेसबुक डाउनलोड करते हैं, आप कोई भी ऐप डाउनलोड करते हैं, वहां पर जाइए और maths masti आप लिखिए, maths masti, बस वैसे ही आ जाएगा, maths masti बाय विपिन सर। तो उस ऐप को डाउनलोड कर लेना है, अपना मोबाइल नंबर नाम डाल के उसको रजिस्टर कर लेना है। उसके बाद ये SSC GD वाला कोर्स किसी भी माध्यम से आप परचेज कर सकते हैं, चाहे आप फोन पे वॉलेट कोई भी चलाते हैं, फोन पे, पेटीएम, चाहे कार्ड से, किसी तरीके से आप पेमेंट कर सकते हैं। फिर भी कोई समस्याएं होती है तो आपको ये दो नंबर दिया हुआ है, सारी चीजें वहां पर अवेलेबल है और जाकर इस कोर्स का मजा ले सकते हैं। बाकी रात के आठ बजे फिर मिलिए। जिनको अगर देखना है कि भाई सच में पढ़ाया कैसे जाता है, जो विद्यार्थी कमजोर से कमजोर हो, जो समझते कि भाई हमको गणित नहीं आ सकता, रात में देख लीजिए पहले। बाकी तो जिनको इस कोर्स को ज्वाइन करना है ज्वाइन कर सकते हैं और आप अपनी गणित को बेहतर बना सकते हैं। आगे हम रीजनिंग का भी कोर्स लाएंगे और बहुत इत्मीनान से आप अच्छे लेवल तक के प्रश्न को बना के आएंगे। अगर इस बार एग्जामिनर का मन भी हो गया कि भाई इस बार तनी हम पूछ लेते हैं ऊपर जाके, तो वहां तक की तैयारी हो जाएगी आपकी। चलिए मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.